हलो दोस्तों मैं हूँ पपल अगरवाल और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल पपल फॉर यू दोस्तों आज मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ स्क्रीन रिकॉर्डर के बारे में मुझसे कई लोगों ने कमेंट में इमेल और वाटसप के द्वारा भी इस बारे में पूछा है कि उन्हें भी अपनी मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्ड करनी है तो वो कैसे करें तो दोस्तों आज मैं आपको ऐसे स्क्रीन रिकॉर्डर के बारे में बताऊंगा जो कि यूज करने में एकदम इजी है और इसे मैं खुद भी यूज करता हूँ आप भी अपने मोबाइल की स्क्रीन का वीडियो कैसे बना सकते हैं वो भी आडियो के साथ यह जानने के लिए आपको बस हमारा यह वीडियो देखना है मैं आपको यह बताऊं दोस्तों उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो चलिए प्लेइस टोर को उपन कर लेते हैं और यहां आपको उपर में सर्च करना है az screen recorder यह देखे दोस्तों यहां नीचे में आ रहा है az screen recorder no root इसको select कर लिजे दोस्तों आप इसे download करके install कर लिजेगा मैंने इसे पहले से install किया हुआ है तो चलिए अब बैक करके बता देता हूँ कि आपको record कैसे करना है दोस्तों अब आपको इस screen recorder को open कर लेना है और open करने के बाद ये दिखे साइड में छोटा सा icon आ जा रहा है तो इस icon के उपर click करिए और इसमें से ये first wallet setting में आ जाई है अब आपको यहाँ पर थोड़ी से setting करनी होगी ये देखिए ये देखिए आप यहाँ से इसके video quality को बढ़ा सकते हैं ये top quality ले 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 लेते हैं और इसके बाद नीचे आना है नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर ये देखिए record audio को on कर दिए और नीचे आईए ये देखिए ये so touch पर आपको on कर लेना है जिससे कि आप जहाँ भी touch करेंगे तो ये देखिए हलका सा ये छोटा सा mark बन जाता है तो चलिए दोस्तों बस हो गया इतनी ही setting है इसे अब back कर देते हैं अब आपको screen record करने के लिए वापस से इस icon पर क्लिक करना है और ये देखिए ये जो beach वाला red color का icon है इसके उपर click कर दिजिए तो ये देखिए दोस्तों ये counter start हो गया है और अब आपकी screen record हो रही है ये देखिए जैसे मान लिजे अपन my files में जाते हैं माई files में जाने के बाद audio में आते हैं ये देखिए मान लिजे इतनी audio अपन ने चेक की अब इसे back कर देते हैं और back करने के बाद दोस्तों ये slide को नीचे करिए और यहां से stop और ये देखिए ये आपका video बनके आ गया है play करके देखते हैं और अब आपकी screen record हो रही है दोस्तों इस तरीके से आप किसी भी mobile की screen को record कर सकते हैं दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज का video आपको पसंद आया होगा अगर आपको आज का video पसंद आया हो तो please इस video को like करें, comment करें, share करें और please हमारे इस channel को subscribe जरूर करें आज के video में बस इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में कुछ और technical information के साथ अब तक के लिए goodbye, take care